हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं ig tech channel और मैं आज आपको बताऊंगा how to turn on the sleep mode on Windows 10। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका Windows 10 है तो आपको किस तरीके से उसमें sleep mode को किस तरीके से ऑन किया जाता है मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। और अभी तक आपने हमारे ig tech channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे जो लाल बटन आ रहा है उसको क्लिक मार के सब्सक्राइब जो है ज़रूर कर दीजिए। तो दोस्तों sleep mode को ऑन करने के लिए Windows 10 में आपको sleep mode को ऑन करने के लिए आपको सबसे पहले आपको ये विंडोज़ का जो बटन है उसमें जाना पड़ेगा। यह नीचे होता है सबके उधर, लेकिन मेरा जो है स्क्रीन जो है यहाँ की डैमेज है तो इसलिए मैंने जो है उसको ऊपर रखा हुआ है। इस तरीके से मैं ऊपर रखता हूँ उसको। यहाँ पे आपको जाना पड़ेगा। जाने के बाद में जो है आपको यहाँ पे होम का बटन आएगा, यानी कि पावर का बटन आएगा, तो आपको उसको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे स्लीप का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए स्लीप का ऑप्शन जो है मिल चुका है। आपको इसको क्लिक मारेंगे तो स्लीप हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप कीबोर्ड से स्लीप करना चाहते हो, यानी कि कीबोर्ड से आप जो है स्लीप करना चाहते हो, तो आपको आठ और जो है एफ फोर जो है आपको एक साथ क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए इस तरीके से क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद में इस तरीके से विंडोज़ का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको एरो जो है क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पे शटडाउन का आ रहा है, आपको जो है ऊपर का एरो जो है दबाना पड़ेगा। आपको जो है यहाँ पे स्लीप का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे देखिए स्लीप करके आ रहा है, आपको एंटर कर देना है, आपका स्लीप जो है हो जाएगा। यहाँ पे देखिए मैं एंटर कर देता हूँ, ये जो है स्लीप हो चुका है। स्लीप हो जाने के बाद में जो है आपको इस तरह को स्लीप हो गया, आपको सिर्फ आपको इसको बटन को क्लिक करना है, आपका जो है ऑन हो जाएगा। कोई भी बटन को आप क्लिक कर दे कर दीजिए, आपका जो है ऑन हो जाएगा। सिंपल इसको जो है एंटर कर दीजिए, यह ऑन हो चुका है। और जो है यहाँ से आपको डायरेक्ट जाना है और यहाँ पे power button को क्लिक करना है और यहाँ पे स्लिप करेंगे तो भी जो है स्लिप हो जाएगा। तो आप जो है इस वीडियो से किस तरीके से स्लिप करना करना है अपने Windows 10 को आप जो है जान चुके होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और देखते रहिए ig tech channel.